Hi, hello everyone. I Pooja Chimurkar Ninave welcome you all in Bakemyday. Nagpur और चंद्रपुर में ऑफलाइन वर्कशॉप्स लेते हैं। Twenty plus cooking courses available है उसमें। उसके साथ ही हम लोग लाइव सेशंस भी प्रोवाइड करते हैं। लाइव सेशंस में शरबत premix, gravy premix, chocolate, pizza, tea time cake, basic to advance cake, fondant making, fondant cakes, ऐसे बहुत सारे क्लासेस हमारे इंक्लूड्स होते हैं। हर मंथ में two to three live sessions हम लोग प्लान करते हैं हमेशा। उसके अपडेट्स भी आपको हमारे फेसबुक ग्रुप पे मिलते रहेंगे। उसके साथ ही हम लोग ऑल ओवर इंडिया बेकिंग से रिलेटेड मटेरियल भी सप्लाई करते हैं। उसमें ऑल बेकिंग मटेरियल्स इंक्लूड है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि केक को लगने वाली जो whipped cream है उसको PERFECTLY व्हिप कैसे किया जाता है, उसको कैसे बनाना है, उसके साथ ही उसको स्टोर कैसे करना है, अगर क्रीम बची है तो उसको reuse कैसे करना है। बहुत सारे टिप्स और टेक्निक्स यहाँ पे मैंने शेयर की है, तो एंड तक ये वीडियो को ज़रूर देखिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। मार्केट में बहुत अलग-अलग ब्रांड की whipped cream आती है। मैंने फ़िलहाल आपके सामने ये दो ब्रांड रखे हैं। फर्स्ट ब्रांड है रिच ब्रांड, सनविप करके ये क्रीम आती है। देख सकते हैं नीचे उसका वेट मेंशन है वन के जी। देन ये नेक्स्ट ब्रांड है दैट इज़ ट्रोपोलाइट, व्हिप टॉपिंग ऐसे लिखा होता है वहाँ पे। इसका भी अगर आप लोग वेट देखेंगे तो नेट वेट इसका thousand gram that is one K G. कोई भी ब्रांड प्रीफर्ड कर सकते हो, मैं ये दोनों ब्रांड हमेशा प्रीफर्ड करती हूँ और हम लोग मटेरियल सप्लाई में भी इसी को रखते हैं। ये स्टार्ट करते हैं क्रीम को व्हिप करना। उसके लिए सबसे पहले तो मुझे लगेगा एक बाउल। यहाँ पे मैंने ये प्लास्टिक का माइक्रोवेव बाउल यूज़ किया है। आप इसकी जगह पे किचन का कोई भी बर्तन यूज़ कर सकते हो। अभी इस बाउल में हम डालेंगे आइस। फ़िलहाल मेरा आइस ज़्यादा जमा नहीं है, फिर भी चलता है, कोई इशू नहीं। आप उसकी जगह पे ठंडा पानी भी ले सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने लिया है। अभी इस बाउल के ऊपर हम लोग एक दूसरा बाउल रखने जा रहे हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया, आप कोई दूसरा स्टील का बर्तन भी यूज़ कर सकते हो। ये हो गई हमारी अरेंजमेंट। अभी ये जो दूसरा बाउल रखा है उसमें हम लोग क्रीम डालेंगे। जो क्रीम हमने आपको पहले दिखाई थी, बस वही क्रीम हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। ऐसा आपको यहाँ पे एक पॉइंट ध्यान में रखना है कि जो क्रीम हम व्हिप करने जाएंगे वो इस लिक्विडी फॉर्म में होनी चाहिए। यही सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे।
क्योंकि जो क्रीम हमें मिलती है मार्केट से वो एक्चुअली सॉलिड फॉर्म में होती है थोड़ा सा, क्योंकि वो फ्रीज़र में स्टोर्ड होती है। तो हमें इसको इस फॉर्म में लाने के लिए एक तो फ्रीज़र से निकाल के हमें फ्रीज़ में रखनी पड़ेगी उस क्रीम को, या फिर आप उसको बाहर भी किचन में रख सकते हो यूज़ करने से टू टू थ्री आवर्स पहले। अभी हम क्रीम वाला बाउल आइस जो रखा है उस बाउल के ऊपर रख देते हैं। अभी हमें इस क्रीम को व्हिप करने के लिए इलेक्ट्रिक बीटर लगेगा। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये रहता है इलेक्ट्रिक बीटर का। बहुत क्वेश्चंस रहते हैं कौन सा लेना चाहिए, को कितना वेटेज का है, कौन सी कंपनी का होना चाहिए। बट मैं आपको बता दूँ कि क्रीम व्हिप करने के लिए सही तरीका होना चाहिए बस। बी फ्रैंकली मैं आपको यहाँ बता दूँ, ये मेरा चाइना मॉडल है और ये सिर्फ 200 वेटेज की मशीन है और मैं आपको अभी सिर्फ फाइव मिनट्स में क्रीम को व्हिप करके दिखाऊंगी। बस आपको यही तरीका फॉलो करना है। पहले एक से दो मिनट हम लोग क्रीम लो स्पीड पे व्हिप करेंगे और उसके बाद इस बटन से हम लोग उसकी स्पीड बढ़ाएंगे। आप यहाँ देख सकते हो हम लोगों ने क्रीम को व्हिप करना स्टार्ट कर दिया है। स्पीड मेरी अभी भी लो है। जस्ट एक ही डायरेक्शन में हमें उसको घुमाना है, जैसे मैं यहाँ पे घुमा रही हूँ, देख सकते हैं। देखिए धीरे धीरे जो क्रीम थी वो थोड़ी थोड़ी फ्लफ़ी होने लगी है। नियरली एक कप हम लोगों ने क्रीम ली थी। आप देख सकते हैं जैसे झाग आता है वैसे वो थोड़ी सी ऊपर आ रही है। मशीन को यहाँ पे बंद करके आपको दिखाती हूँ। अभी हमें स्पीड को फुल करना है। अभी तक हम लोगों ने लो स्पीड पे बीट की थी, अभी हमारी स्पीड फुल हो गई है। बस इसी तरीके से हम लोग हमारे बीटर को यूज़ करेंगे। आफ्टर थ्री मिनट्स मैं आपको दिखाती हूँ हमारी क्रीम। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, देखिए टेक्सचर में क्रीम के काफ़ी चेंजेस आए हैं। अभी मैं एक मशीन को बंद करके आपको क्रीम दिखाती हूँ। देख सकते हैं, देखिए धीरे धीरे थोड़ा सा पीक आना स्टार्ट हो चुका है। अभी with the help of spatula हम लोग साइड्स क्लीन कर लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अभी भी हमारी क्रीम बनने के, देखिए स्पैचुला से वो गिर रही है, देख सकते हैं आप। अभी हमें और व्हिप करना है। अगेन व्हिप करना स्टार्ट करते हैं हाई स्पीड पे ही। अभी इस लेवल पे आपको आपके हाथ की मूवमेंट थोड़ी फास्ट करनी पड़ेगी, जैसे मैं यहाँ पे कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैं किस प्रकार मेरे हाथ को मूव कर रही हूँ।
क्रीम अभी ऑलमोस्ट बन के रेडी है। आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे आपको वेव्स दिख रही है, ऐसी अगर वेव्स आपके क्रीम में आ रही है तो समझ जाना अभी हमारी क्रीम ऑलमोस्ट तैयार है। नेक्स्ट टिप ये है कि क्रीम जैसे हमारी व्हिप होके रेडी होगी, आपको उस क्रीम को दो हिस्सों में डिवाइड करना है। एक क्रीम हमें लगने वाली है केक को कवर करने के लिए और दूसरे क्रीम से हम डिज़ाइन बनाएंगे। और जब तक हमारा केक कवर होता है तो दूसरी क्रीम जो है डिज़ाइन के लिए हमने निकाली है वो तब तक फ्रीज़ में रहेगी। बहुत जन का ये क्वेश्चन होता है कि मैं क्रीम तो अच्छे से व्हिप करती हूँ, पर जब क्रीम की डिज़ाइन करने का वक्त आता है तभी क्रीम मेल्ट होती है। तो आपको यहाँ पे ये वाला सीक्रेट काम आएगा कि डिज़ाइन की जो क्रीम है वो अलग से स्टोर करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रीम हमारी बन गई है, ऑलमोस्ट बन के रेडी है। आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे आपको पिक्स नज़र आ रहे हैं और वो पिक पहले से काफ़ी अच्छे से आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। देखिए लास्ट वन मिनट मैं उसको व्हिप करके फिनिश करती हूँ। मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि मैंने ये व्हिप करते टाइम पे वॉच लगाई थी और करेक्टली फाइव मिनट्स मुझे यहाँ पे लगे हैं इस वन कप क्रीम को व्हिप करने के लिए। मैं जब भी केक बनाती हूँ या फिर हम लोग जब क्लास अरेंज करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पूरा बॉक्स या हाफ बॉक्स हमें व्हिप करने के लिए पंद्रह से बीस मिनट तक ही लगते हैं। देखिए टेक्सचर देख सकते हैं आप लोग, उसका कितना Perfect टेक्सचर उसका आया है। यहाँ पे हमारी क्रीम व्हिप करके हो चुकी है। अभी यहाँ पे मैं मेरी मशीन को बंद कर देती हूँ। आप देख सकते हैं आपकी क्रीम एकदम रेडी है। मैं स्पैचुला से साइड्स को क्लीन कर देती हूँ और आपको दिखाती हूँ। जैसे हमारा पहले गिर रही थी क्रीम स्पैचुला से, अब वैसे नहीं गिरेगी। बहुत ज़ोर लगाएंगे तो अच्छे ऑब्वियस है गिरेगी, पर आप देख सकते हैं कितने टाइम के बाद वो गिर रही है। तो यहाँ पे आपकी ये Perfect क्रीम बनके रेडी है। सो, यहाँ पे हमारा ये एक पोर्शन तो फिनिश हुआ है। अभी इसी Perfect whipped cream से हम आपको बताते हैं कि डिज़ाइन कितनी अच्छे से बनती है अगर आपकी क्रीम एकदम Perfect है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं एन फोर्टी सिक्स नोज़ल ले रही हूँ। पाइपिंग बैग में हम लोग नोज़ल को डाल देंगे और एक कट लगा लेते हैं।
पाइपिंग बैग में हम लोग हमारी क्रीम को भर देते हैं और मैं आपको जो बेसिक डिज़ाइन है वो दिखा देती हूँ ताकि आपको भी समझ में आए। अगर आपकी क्रीम अच्छी है तो आपकी डिज़ाइंस कितनी सुंदर दिखती है। सिंपल स्टार निकाल रही हूँ, जस्ट प्रेस करके हमें छोड़ना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी डिज़ाइन यहाँ पे बनी है। जो नोज़ल के ब्लेड्स है उसका हर एक हिस्सा आपको वहाँ पे क्रीम में डिज़ाइन के रूप में दिख रहा है। देखिए, नाउ जस्ट बॉर्डर निकाल लेते हैं, ऊपर से हमें नीचे की ओर लाना है। नोज़ल को बॉर्डर्स के लिए मैं दूसरी डिफरेंट तरीके से अगर घुमाऊंगी तो आप देख सकते हैं, देखिए कितनी प्यारी डिज़ाइन यहाँ बन रही है। देन सिंपल अगर मैं इसको राउंड में मूव करूँ तो देखिए आपके यहाँ पे राउंड शेप में फ्लावर्स भी बन के एकदम रेडी है। ये देखिए, अगर क्रीम अच्छे से व्हिप है तो आपकी डिज़ाइंस भी बहुत ही परफेक्ट आती हैं। आप देख सकते हैं नोज़ल के ब्लेड का एक एक हिस्सा आपको इस क्रीम के डिज़ाइंस में दिख रहा है। नेक्स्ट पार्ट है हमारा इस वीडियो का कि Leftover cream का यूज़ कैसे करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक एयर टाइट डिब्बे में इसको रखा था, इसको सिर्फ फ्रीज़ में ही रखना है। ये बची वाली क्रीम है। अभी सेम मेथड, मैंने एक आइस का बाउल ले लिया है, दूसरा मैं एक बर्तन यहाँ पे रख रही हूँ। पहले मैंने एक बाउल रखा था, देखिए अभी मैं आपको एक स्टील का बर्तन उसमें भी दिखा देती हूँ। देखिए यहाँ पे Leftover जो क्रीम थी वो मैंने ले ली है। अभी इसमें हमें क्या करना है, हमें नई वाली क्रीम डालनी है, वो भी बिल्कुल थोड़ी सी, जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में व्हिप की थी ना, बस वही मेल्टेड वाली क्रीम हमें लगेगी। और बस सेम तरीके से आपको यहाँ पे क्रीम को व्हिप करना है। बट यहाँ पे हम लोग लो स्पीड यूज़ नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली हाई स्पीड पे व्हिप करेंगे। Just in two to three minutes हमारी जो Leftover cream है वो एकदम से अच्छे से बन के रेडी हो जाएगी। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वेव्स दिख रही है, धीरे धीरे थोड़े थोड़े पीक्स भी आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। हमारी क्रीम यहाँ पे ऑलमोस्ट बन ही रही है। को क्रीम को बाउल में निकाल के दिखाती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Leftover cream थी जिसको हमने व्हिप किया था। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको हमारे कुछ टिप्स काम आएंगे। आप ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ में ही बेल आइकॉन को भी दबाइए ताकि जब भी हम लोग नए वीडियो के साथ आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.